हेलो दोस्तों मेरा नाम है प्रीती स्वागत है आपका मेरे चैनल फाइन रेस्पीज में आज हम बनाएंगे कोकोनट जूस इसके लिए हम लेंगे एक नारियल नारियल में से हम पानी और मलाई दोनों निकाल लेंगे नारियल में से हमने मलाई और पानी निकाल लिया है नारियल का जूस बनाने के लिए हम लेंगे दो चमचीनी और बरफ मलाई को हम छोटे छोटे टुकडों में काट लेंगे मलाई को हम छोटे छोटे टुकडों में इसलिए काटते हैं जिससे कि अगर मिक्सी के जार में अच्छे से पिस जाए मलाई हमने काट लिए एक हम मिक्सी का जार लेंगे उसमें मलाई डालेंगे चीनी डालेंगे थोड़ा सा नारिल का पानी डाल कर पिसेंगे जिससे कि मलाई अच्छे से पिस जाए इसको हम पिसेंगे अब अब जाए अब अब दकन खोलेंगे अब बाकी बचा हुआ पानी भी डाल देंगे अब बरफ डालेंगे और इसको फिर दुबारे से पीसेंगे ड़कन खोल कर देखेंगे कोकरण जूस हमारा बनकर त्यार है अब इसको हम सर्फ करेंगे जूस हमने सर्फ कर दिया है अब इसकी हम गार्निश करेंगे कटे वे बदाम लगाएंगे पिस्ता डालेंगे कसा हुआ नारियल डालेंगे ये जूस गर्मियों में बहुत अच्छा रहता है क्योंकि ये हमारे माइन को फ्रेश रखता है और ये जूस पांच नट में बनकर त्यार हो गया है बनकर त्यार है हमारा कोकोनट जूस प्लीज सब्सक्राइब तो माइ चैनल एंड प्रेश द बेल आइकन झालेंगे झालेंन को तो माइन अच्छा रहता है थालेंगे प्रेश प्लिज सब्सक्राइब झालेंगे झाल झाल